नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागात एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस यूटूब चैनल विधी टेरिया में दोस्तों मैं हूँ एड्विकेट मंजीत रपाथी और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या बैंक राइट आफ किये गए लोन को माफ कर सकता है या फिर राइट आफ लोन का सेटल्मेंट हो सकता है कि नहीं देखें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका प्रश्ण होता है कि सर मेरा लोन राइट आफ हो गया है और बैंक के रिकवरी एजेंट हमें बहुत परिशान कर रहे हैं हमें गालिया दे रहे हैं हमारे घर पर आ रहे हैं हमारे साथ अभधर वहवार कर रहे हैं प्तमीजी कर रहे हैं तो क्या हमारा ये लोन सेटल्ड हो सकता है क्योंकि हमारा तो लोन राइट आफ हो चुका है अब ये हमें बहुत जादे परिशान कर रहे हैं कुछ लोग ये सोचते हैं कि लोन जब राइट आफ हो जाता है तो वो बिलकुल ही माफ हो जाता है बैंक हमें कोई भी परिशान ही नहीं करेगा तो क्या राइट ओफ होने से लोन माफ हो जाता है या फिर लोन अगर राइट ओफ है तो उसका सेटलमेंट हो सकता है या नहीं दो महत्वपून प्रश्ण हैं लोग इसी में कन्फ्यूज होते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि अगर आपका लोन राइट ओफ हो गया है और आप यह सोचते हैं कि बैंक अगर कोई फोन नहीं कर रहा है कोई लेटर नहीं भेज रहा है तो क्या आपका लोन माफ हो गया है बैंक उसे भूल गया है देखिए राइट आफ का मतलब ये होता है कि बहुत दिनों से जिस लोन की रिकावरी बैंक नहीं कर पाती है उसको वो लोग राइट आफ कर देते हैं इसके बाद उसको एक अलग तरीके से सेक्शन में वो ट्रीट करते हैं जब लोन आपका राइट आफ हो जाता है तो फिर बैंक उसको बहुत ही तेजी से वसूलने के लिए रिकावरी एजेंट्स आपके घर पे भेजती है वो किसी ना किसी तरीके से उस राइट आफ किये गए लोन की वसूली करता है देखिए राइट आफ लोन अगर ह हो जाता है बैंक को ऐसा लगता कि यह मेरा लोन डूब चुका है अब हमें इसकी मिलने की कोई उमीद नहीं है लेकिन इसकी रिकावरी के लिए वह पूरा का पूरा प्रयास करते हैं अपना पूरा हाथ पैर मारते हैं रिकावरी एजेंट आपके घर पे भेजते हैं आपके फोन करके परिशान करते हैं आपके रिष्टेदारों को परिशान करते हैं तो ऐसे लोन माफ नहीं होते हैं तो बहुत सारे लोग का प्रशन ये था कि क्या राइट आफ किये गए लोन को बैंक माफ कर देता है तो ऐसा बिलकुल नहीं है वो एक साल दो साल तीन साल के बाद कॉल करके आपको परिशान करेंगे जब तक आपको बैंक से नहीं मिलेगा तब तक आपका बैंक पीछा नहीं छोड़ेगा तो आपका लोन राइट आफ है तो वह माफ नहीं होगा उसमें आप 50-60-70% छूट पा सकते हैं अगर बैंक रेडी है उसको लगता है कि थोड़ा बह को भेजते हैं नहीं तो फिर वह आपको अपने ब्रांच में बुला करके कहते हैं कि चलिए हम लोग इसमें सेटल्मेंट कर लें तो यह होता है राइट आफ लोन का कंडिशन दूसरा होता है कि सेटल्मेंट होता है तो इसका सेटल्मेंट होता है अगर बैंक आपके लोन का बहुत प्रयास करते हैं तो इसमें आपका settlement होता है तो right of किये गए loan माफ नहीं होते हैं और इसका settlement होता है settlement में bank आपको offer अच्छा खासा देता है हो सकता है 60-70% वो दे दे लेकिन 50% तो discount इसमें मिलता है तो इसका settlement bank में भी होता है और इसका settlement लोग अदालत में भी होता है लेकिन आप हमेशा याद रखिए राइट आफ लोन कभी भी माफ नहीं होता है आप लोग का प्रश्ण यही है देखिए आपने अगर बैंक से कोई भी लोन लिया है चाहे वो सेक्योड हो अनसेक्योड हो क्रेडिट कार्ड हो एजुकेशन लोन है अग बैंक दो साल बाद फिर से आपको कॉल करने लगता है परिशान करने लगता है उसके रिकवरी एजेंट आपके साथ बत्तमीजी करने लगते हैं और आप उसमें परिशान हो जाते हैं तो ऐसे कंडिशन में भी आपको क्या करना है अगर आपने पैसा पूरा दे दिया है और और कुछ नहीं देना है बैंक को ऐसे कंडिoring में आपको क्या करना है अपने लोन का statement ले लेना है जो credit card का statement है जो बिल आपने payment किया है उसके regarding आप पुरा का पूरा अपना statement ले लिजेगा और उसके बाद उसमें अगर loan closed लिखा हुआ है paid लिखा हुआ है तो बस आपको bank के branch manager को एक application दे करके एक प्रातना पतर दे करके आपको NOC ले लेना है तो उसमें फिर bank आपके साथ कोई recovery नहीं करेगी तो दोस्तो इस प्रकार से आपने समझा कि right of loan map होता है या नहीं या फिर right of loan का settlement होता है कि नहीं और कि किस प्रकार से अगर आपको NOC नहीं मिलता है तो क्या problem होती है और किस प्रकार से आप NOC ले सकते हैं तो दोस्तो यह information आपको कैसे लगी आप comment section में जा करके comment करके हमें जरूर बताएगा दोस्तो अगर आपने भी किसी bank से कोई भी loan लिया है और bank वाले परशान कर रहे है legal notice भेज रहे हैं और आपको इस legal notice का जबाब देना है और आपको legal advice के जरूरत है तो आप स्क्रीन पर दिये हुए WhatsApp नंबर पर संपर करें और घर बैटे ही अपने लिए legal advice ले सकते हैं तो दोस्तो वीडियो चलागा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा इसे अप चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपूर्ट जरूर प्रदान करिएगा दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक आप अपना और पूरे परिवार का ध्यान जरूखेगा थैंकिस सो मच जैहिन दोस्तों